And welcome. I am DN sir, M spoken classes में आप सबका स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का कि इतना तेज़ी से मेरे चैनल को सब्सक्राइबर करने के लिए, और अच्छा लगा कि अचानक से सब्सक्राइबर बढ़े हैं, तो इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और एक और बात कि मेरा एक वीडियो था जो मैंने मोटिवेट किया था स्टूडेंट्स को, गार्जियन को, सभी लोगों को, वो काफ़ी तेज़ वायरल हुआ। बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आए हैं, व्यूअर्स बहुत अच्छे आए हुए हैं, और वही चीज़ कहीं ना कहीं मुझे एनर्जी दिया कि मैं फिर से लौट आया हूँ। और बहुत सारे बच्चों ने मुझे मैसेज किया, बहुत सारे कॉल किए, सर प्लीज़ वीडियो अपलोड कीजिए, एग्ज़ाम नज़दीक से हैं। तो मैं एक ईडियम्स लेके आया हूँ और मज़ेदार, बहुत फनी ईडियम्स है, मात्र सोलह संडेज मैंने चुना है और ये सोलह सोलह मिनट में आपको याद हो जाएंगे। इतने मज़ेदार हैं कि आपसे क्या कहा जाए। बताऊँ आपको कि इंसान को जानवरों को उपाधि दी जाए ना तो बड़ा खुश होता है, लेकिन किस जानवर की जो अच्छे जानवर, वही कहो कि यू आर ए लायन, आदमी बहुत खुश हो जाता है, हाँ वाह मुझे लायन कहा गया। लेकिन कहो यू आर ए डंकी, बुरा मान जाएगा, गुस्सा कर जाएगा। ऐसे किसी कहो कि आपकी आवाज़ तो कोयल जैसी है, she will be very happy, वो बहुत खुश हो गया। कहो कि आपकी आवाज़ तो कौवे जैसी है, शी विल बी एंग्री, वो नाराज़ जाएगी। किसी को कहो कि आपकी बॉडी तो टाइगर जैसी है, बहुत खुश हो जाएगा। कि आपकी बॉडी बोफेलो भैंस जैसी है, बुरा मान जाएगा। लेकिन इंग्लिश लिटरेचर में भी ऐसे बहुत सारे इडियम्स बने जो जानवरों के नाम पे थे, और इतना गजब का, इतना इंपॉर्टेंट है आपको बताऊं कि पी सी एस एग्ज़ाम में ये सब तरह के सी सेट वाले सेट में ये दे दिए जा चुके हैं। तो प्लीज़ गाइज, बहुत फनी है और मैं इसको फनी बना रहा हूँ आपको, ताकि आप जल्दी से याद कर लें। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मुझे कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं बताऊंगा आपको, जिनसे हम ईडियम्स को और अच्छी तरह से याद कर सकते हैं। तो पहला ईडियम्स आपके सामने है, समय नहीं बर्बाद करते हैं। वाइट एलिफेंट। वाइट एलिफेंट माने होता है सफ़ेद हाथी। अब सफ़ेद हाथी देखें आप, सफ़ेद हाथी, सफ़ेद हाथी कहाँ मिलेगी? सफ़ेद हाथी किस देश में पाई जाती हैं मुझे बताइएगा आप कमेंट करके। लेकिन सफ़ेद हाथी मतलब अपने यहाँ क्यों नहीं दिखती हैं? क्योंकि उनको मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है। कहते हैं ना लोग, भाई साहब हाथी तो ले लोगे पर खर्चा कैसे उठाओगे? जैसे एक आम आदमी को भाई साहब बुलेट ले लो पर पता है एवरेज बहुत कम देती है, तो कहीं ऐसा ना हो कि आपके लिए वो क्या हो जाए, वाइट एलिफेंट, मतलब बहुत खर्चीली। एक नॉर्मल लड़का हो और उसकी शादी एक हाई फाई वुमेन्स हो जाए, लेडीज़ हो जाए, और जो बहुत खर्चीली हो, तो भाई साहब उसके लिए वो क्या हो जाएगा, उसके लिए his wife is a white elephant, क्या हो जाएगी, बहुत खर्चीली हो जाएगी। तो वह चीज़ जो आपसे ज़्यादा पैसे खर्च करवाए, ज़्यादा आपका खर्च हो, पॉकेट मनी ज़्यादा ढीली हो जाए, तो समझ जाइए उस चीज़ को आप बहुत ईजिली कह सकते हैं कि it is white elephant for me. ये मेरे लिए क्या हो गई है, बहुत खर्चीली हो गई है ना यार, कमाल की बात। दूसरा देखिए डार्क horse. डार्क horse मतलब होता है छुपा रुस्तम, मतलब डार्क माने अंधेरे और हार्स माने घोड़े, पता है। तो वह घोड़ा जो अचानक से आए और जीत जाए, कहते हैं अरे ये तो डार्क horse है, ये क्या है, ये तो डार्क horse है। तो डार्क horse का मतलब होता है छुपा रुस्तम, तो निकला छुपा रुस्तम, याद आया? अरे भाई ये गाना बहुत हिट हुआ था, हालांकि फिल्म फ्लॉप हो गई थी पर गाने हिट हुए थे। तो जब कोई आदमी अचानक से अच्छा काम करे, जैसे बांग्लादेश टीम ने एक बार विश्व कप में कमाल कर दिया, तो लोगों ने कहा वाह बांग्लादेश टीम क्या हो गई है, ब्लैक डार्क horse हो गई थी, मतलब छुपा रुस्तम। अच्छा, वहीं देखिए black sheep, तीसरा black sheep. Black sheep मतलब काली शिप माने भेड़। अच्छा, सफ़ेद भेड़ हो ना तो गोद में लो, खिलाओ, बहुत पुचकारो, अच्छा लगता है। लेकिन काली हो जाती है तो नहीं नहीं यार, नहीं अच्छी लग रही है। तो वह आदमी जो किसी गलत काम के लिए जाना जाए, बदनाम हो, बेकार हो, कोई काम न करता हो, तो उसको कहते हैं कि black sheep. He is a black sheep in my family, मेरे परिवार में ही black sheep है, मतलब यही एक ख़राब आदमी, यही एक बेकार आदमी। तो जो आदमी बेकार हो, जिसका समाज में कोई इज्जत ना हो, तो कह सकते हैं आप oh no no no, he is a black sheep, वो तो black sheep है। और चौथा देखिए crocodile tears, oh my God, मगरमच्छ के आंसू। कई बार इसको कहा जाता है कि झूठे आंसू, दिखावे के आंसू। आजकल समाज में ऐसे ही है कि अगर बगल वाले के यहाँ कुछ हो जाता है, दुख हो जाता है, तो लोग बड़ा खुश होते हैं, लेकिन जब उसके दरवाजे पर जाएंगे तो क्या करेंगे, क्रोकोडाइल टीयर्स बढ़ाएंगे, हम्म, अरे नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए था, हम्म, ऐसे करेंगे। लेकिन अंदर अंदर पे देखेंगे, हम्म, वाह अच्छा हुआ, अच्छा हुआ। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, क्रोकोडाइल टीयर्स, मतलब वो दिखावे के आंसू, मतलब वो दुखी नहीं होते हैं लेकिन दुख का दिखावा करते हैं। पांचवा देखिए लायन शेयर। लायन भाई जंगल का राजा है शेर, और शेर को क्या चाहिए, ज़्यादा चाहिए, जो राजा है उसको ज़्यादा चाहिए ना। तो लायन शेयर का मतलब होता है ज़्यादा हिस्सा, यानी किसी बिजनेस में प्रॉफिट हुआ तो भाई लायन शेयर इनका है। भाई जैसे आप कुछ दोस्तों के साथ टीम है, बिजनेस कर रहे हैं, तो आप कहेंगे भाई देखो I want lion share, मुझे क्या चाहिए, मुझे ज़्यादा हिस्सा चाहिए। तो लायन शेयर, भाई जाहिर सी बात है कि लायन शेयर कौन रखा है, मतलब किसी भी चीज़ का ज़्यादा हिस्सा जिसको मिले उसको लायन शेयर कह सकते हैं कि वो लायन शेयर मारा। और देखिए चिकन हार्टेड, वाह जी चिकन याद आ रहा है आप लोगों को, मुर्गी के बच्चे को चिकन यानी चूजे कहते हैं। और चूजे इतने डरपोक होते हैं, इतने डरपोक होते हैं कि एक पत्ता भी गिरता है तो दौड़ के अपनी मम्मी के गोद में चले जाते हैं, दौड़ के चले जाते हैं। तो चिकन हार्टेड, अगर कोई आदमी थोड़ी थोड़ी बात पे, हर बात पे डर जाता है तो आप आराम से कहिए भाई साहब you are a chicken hearted, he is chicken hearted, she is chicken hearted. अरे वो तो बड़ा डरपोक है, चिकन हार्टेड है। चिकन हार्टेड मतलब डरपोक है। कितना अच्छा मीनिंग है। आप किसी को डरपोक हो तो बुरा मान जाएगा, लेकिन you are a chicken hearted, वो समझ जाएगा, नहीं समझेगा तो भी अच्छा लगेगा। पर आप याद रखिएगा कि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब ये देखिए बर्ड्स ऑफ ए फीदर। अब देखिए आप, बर्ड माने चिड़िया होती है, ऑफ और फीदर माने पंख होता है। यानी आपने देखा कि एक ही तरह के पंख, अगर कौवा है तो कौवे के साथ उड़ेगा, है ना, हंस है तो हंस के साथ रहेगा, गौरैया है तो गौरैया के साथ उड़ेगी। यानी एक ही स्वभाव के आदमी होते हैं तो वो एक साथ रहते हैं। जैसे चोर चोर में मौसेरे भाई, तो एक स्वभाव के जब आदमी रहेंगे ना तो वो एक साथ ही रहेंगे, चाहे जिनका स्वभाव मिलता है। हमारी दोस्ती कैसे हो जाती है, क्योंकि उस बंदे का स्वभाव और हमारा स्वभाव एक जैसा होता है, इसलिए हमारी दोस्ती जल्दी हो जाती है। तो वर्ड ऑफ ए फेदर, जिससे राम और श्याम क्या है, वर्ड्स ऑफ ए फेदर है, वो दोनों एक ही स्वभाव के आदमी हैं। पति पत्नी अगर एक ही स्वभाव हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो वर्ड्स ऑफ ए फेदर मतलब फीदर माने पंख होता है, और एक तरह के पंख वाले मतलब उसमें एक समान व्यक्ति, एक समान सोच वाले। जैसे अरे भाई हमारे गांव में, जैसे आपके गांव में कहीं भी जो तरह के व्यक्ति मिलते हैं, कहते हैं अरे ये तो दोनों क्या हो गए हैं, ये वर्ड्स ऑफ ए फीदर है भाई, एक ही तरह के दोनों सोचते हैं। अच्छा वाह, आठवां देखिए बेल the cat. भाई साहब बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? चूहों ने तो मीटिंग किया था कि बिल्ली आएगी घंटा बांधे, घंटा हिलेगा पता चल जाएगा, पर घंटा हिला। <laughs> किसी ने मतलब क्या होता है, खतरा मोल लेना। बेल the cat मतलब क्या होता है भाई, जो पहले बांधने जाएगा जाहिर सी बात है कि खतरा वही उठाएगा। तो बेल द कैट का मतलब होता है खतरा मोल लेना। तो जब भी कोई देखिए टीम वर्क होगा, कुछ भी होगा, तो किसी न किसी को बेल द कैट करना पड़ेगा। जैसे अब क्रिकेट होता है, रन कम बनते हैं, तो कोई नहीं एक जो बैट्समैन होता है वो कहता है चलो भाई अब मैं क्या करता हूँ, बेल द कैट, मैं खतरा मोल लेता हूँ, तुम आराम से खेलना, मैं तो हवाई साट खेलूँगा, ठीक है। अब देखिए कॉक्स एंड बुल स्टोरी, देखो खरगोश की और कछुए की कहानी सुना होगा आपने, बिल्कुल सुना ना, कुत्ते की कहानी सुना, बंदर और बिल्ली की कहानी सुनी होगी, लेकिन आपने कॉक्स एंड बुल स्टोरी नहीं सुना होगा। मतलब मुर्गे और बुल बैल की कोई कहानी होती है क्या? नहीं होती है ना। तो कॉक्स एंड बुल स्टोरी मतलब होता है कि कोई अगर कुछ सुनाता है बिना सिर पैर की बात, मतलब जिस बात में कोई सच्चाई ना हो ना, उसे कहते हैं भाई साहब ये तो कॉक्स एंड बुल स्टोरी है। यानी आपके गाँव में कोई रामलाल है तो रामलाल क्या कहता है, अरे यार वो ऐसी सी कहानी सुनाता है ना जिसका आप सुन को मज़ा तो आएगा पर उसका कोई सिर पैर नहीं होगा। तो कहेंगे यार he is always telling cocks and bull story. वो हमेशा क्या सुनाता है, फालतू की कहानी सुनाता है जिसका कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि कॉक्स एंड बुल की कोई स्टोरी बनी ही नहीं आज तक। और कई बार देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, जब क्लास में जब हिंदी वाली मैडम पढ़ाती हैं क्या होता है ना, कैट नैप हो जाता है। कैट माने बिल्ली, नैप माने हल्की सी झपकी, यानी मतलब आप बैठे बैठे झपकी ले लेते हैं, हल्का सो लेते हैं, तो उसे कैट नैप बोलते हैं। गाड़ी में बैठे हैं, ड्राइवर चला रहा है, आप पीछे पीछे और सो जाते हैं, तो कहते हैं भाई साहब को क्या हो गया, मैंने कैट नैप, मतलब कैट नैप मतलब होता है कि झपकी लेना, बस फटाक देखते नहीं, बस कब सोए कब जगह पता नहीं चला। तो कैट नैप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार परीक्षा पूछ चुका है कैट नैप। अब देखिए ये सारे जानवरों से, घोड़े की बात किया, गधे की बात किया, भेड़ की बात किया, हाथी की बात किया, शेर की बात किया, मुर्गे की बात किया, सब जानवरों पे ही है बने हुए। तो हमने कहा बात किया जी, बेल द कैट हो गया, कॉक्स एंड बुल स्टोरी हो गया, अब आइए कैट नैप हो गया, अब आइए चिकन आउट। ओहो देखिए चिकन हार्टेड माने क्या था बताइए, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया है क्या था, बिल्कुल बिल्कुल डरपोक था। अब चिकन आउट माने क्या होता है, चिकन आउट मतलब क्या होगा कि चिकन निकल गया भाई साहब, बाहर निकल गया, यानी काम क्या हो गया आपका, बंद हो गया। काम क्या हो गया आपका, बंद हो गया भाई, जैसे बाहर निकलेंगे काम खत्म हो जाएगा, तो चिकन आउट हो गया, यानी जो आप काम कर रहे थे वो क्या हो गया, आप बाहर निकल गया, बंद हो गया। और ये देखिए कॉपी कैट, इस दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग कॉपी कैट करते हैं भाई साहब। कॉपी कैट, कॉपी मैंने पता ही है आपको, कॉपी करना नकल करना, और कॉपी कैट मतलब जो भी किसी का नकल करता हो, किसी की एक्टिंग करता हो उसकी सेम टू सेम, तो उसे बोलते हैं कि he is doing copy cat. वो मेरी कॉपी कैट मत करो, नहीं आप कोई कुछ बोलते हो तो वो भी आपकी बात होता है। जैसे बहुत पहले एक वीडियो, फनी वीडियो बिहार का आया था ना कि जजमान जैसे जैसे हम बोलेंगे वैसे वैसे बोलिएगा, तो वो उसका कॉपी कैट कर लेता है, वो कहता है जैसे वो बोलता है वैसे बोलता है, बहुत फनी वीडियो आ जाता है। और आजकल बहुत से लोग कॉपी करते हैं, मिमिक्री करते हैं, ए अन अरे नहीं हाँ। तो बहुत से लोग कहते हैं, अरे सिमरन, तो ऐसे लोग कॉपी कर करके ना पैसे कमाते हैं। तो कॉपी कैट मतलब अच्छी बात है, लेकिन अच्छी चीज़ों को करना चाहिए, गलत चीज़ों को कॉपी कैट नहीं करना है। तो कॉपी कैट मतलब क्या होता है? नकलची, मतलब कोई नकल कर रहा है किसी की मिमिक, तो उसको बोलते थे यार you are absolutely doing copy cat आप इसका या उसका जिसका करता है। अच्छा ये देखिए डॉग डेज, मतलब डॉग डेज मतलब यार जब बहुत ज़्यादा कुत्ते एकदम भौं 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 करते हैं तो मतलब असहनीय हो जाता है, यानी गर्मी के दिन। डॉग डेज माने क्या होता है? गर्मी के दिन, मतलब I was sleeping on the roof in dog days, तो गर्मियों के दिन में मैं क्या, मैं छत पे सोया करता था। तो डॉग डेज, डॉग डेज माने होता है गर्मियों के दिन। डॉग डेज माने क्या होते हैं? मतलब कुत्तों के दिन मत समझिएगा <laughs> किसी को कहे तो कुत्तों के दिन आ गए तो बुरा मान जाएगा। डॉग डेज मतलब एक इडियम्स है जिसका मतलब होता है कि गर्मियों के दिन। कुछ ही नया, बिल्कुल आपने सुना भी नहीं होगा, कहीं पढ़ा नहीं, बहुत ज़्यादा मैंने कॉम्पिटिटिव एग्जाम सब छांटा है तो बहुत अच्छे से ये हैं। और आके देखिए hold your horse, hold your horse, आपका घोड़ा बहुत तेज़ दौड़ा है भाई साहब, मन है ना बहुत चंचल है, लेकिन रोको उसको, है पेशेंस, धीरे रखो। तो होल्ड your horse, अगर आपने कोई बिजनेस किया तो पेशेंस रखिए, धैर्य रखिए। अब एक पिताजी ने एक दिन पौधा लगाया गुलाब का, कुछ दिन एक हफ्ता बीत गया तो लड़के ने कहा पापा ये जो पौधा आपने लगाया ना वो सो उसकी जो जड़ है वो जड़ नहीं निकल रही है, तो एक हफ्ता हो गया। तो पापा ने कहा अच्छा जड़ नहीं निकली, लेकिन बेटा ये बताओ तुमको कैसे पता है जड़ नहीं निकली? तो कह रहा पापा मैं रोज़ उसको उखाड़ के चेक करता हूँ। <laughs> तो भाई साहब पेशेंस है ही नहीं ना। तो होल्ड योर पेशेंस मतलब hold your horses, hold your horses का मतलब होता है कि ओके कूल डाउन, पेशेंस रखो, धैर्य रखो। और आगे आइए, ant in pants, oh my God, God ना करे किसी के पैंट में चींटी घुस जाए, पता क्या होगा ना, बेचैन हो जाएगा वो। तो आंट माने चींटियाँ, इन पैंट, अगर किसी के पैंट में चींटी हो बताइए अब क्या होगा, क्या होगा बताइए? इधर मतलब कहीं एक जगह बैठेगा वो नहीं ना, <laughs> एकदम भागा भाग लग जाएगी तो कहेंगे अरे भाई साहब what happened, is there ant in your pant, मतलब इतना ज़्यादा घबराए क्यों। आंट इन पैंट का मतलब होता है घबराना, नर्वस, जैसे किसी का इंटरव्यू हो तो पता क्या होता है ना, लोग बैठते नहीं हैं, जैसे इधर उधर इधर उधर इधर उधर, जैसे लगता है आपको क्या हो गया, बैठने में कोई दिक्कत है क्या, कहीं इंटरनल कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो गई है कि बैठ नहीं सकता है, समझ रहे होंगे आप कहाँ से मैं बात कर रहा हूँ। <laughs> तो वो ये मतलब कोई बहुत ज़्यादा बेचैन हो, बहुत इधर भाग रहा हो तो आप कह सकते हैं लग रहा है कि there is ants in his pant, लगता है उसके पैंट में क्या है, मतलब वो बहुत नर्वस है, सीधी सी बात। जैसे किसी लड़कियाँ, लड़की बहुत खूबसूरत हो और देखने गया हो और पता चला कि लड़की बहुत खूबसूरत है तो लड़का क्या हो जाता है, वो बैठा हो ना, अरे बैठो यार, नहीं बैठेगा, वो बेचैन रहेगा। तो समझ जाइए क्या है, एंड्स इन पैंट्स है, है ना मज़ेदार, बहुत मज़ेदार है। और सिक्सटीन देखिए, kill two birds with one stone, यानी किल माने मार दीजिए, दो माने दो, बर्ड्स माने चिड़ियाओं को, विद माने से, वन स्टोन माने एक ही पत्थर से दो चिड़ियों को मारना, यानी एक तीर से दो शिकार करना। I am hunter.
समझ रहे हैं? मतलब आप ऐसा करिए कि आजकल मतलब प्रॉफिट भी हो, आम के आम गुठलियों के दाम दोनों मिल जाए आपको, तो ये ध्यान रखिएगा। और ये आपकी लाइफ में ये स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप इसको। और प्लीज़ गाइज ये बहुत फ़ायदेमंद वीडियोस हैं, अगर आप सबको शेयर करेंगे तो सबको याद हो जाएगा। और आप देखें, खुद आप चेक करेंगे, जैसे आपके सामने आएगा आपको मेरी बात तुरंत याद आएगी, क्योंकि हर शब्द के साथ मैंने एक कहानी जोड़ दिया है कि इस कहानी के माध्यम से हम जल्दी याद करेंगे। अब सोलह के बाद मैं फिर सोलह लेके आऊँगा नेक्स्ट वीडियोज़ में। तब तक के लिए अगर वीडियो पसंद आएगी तभी तो अगला वीडियो अपलोड की जाएगी, तो प्लीज़ आपके आशीर्वाद की, आपके सहयोग की, और please guys if you like this videos, अगर आपके वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और आप सभी मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। Have a nice day, bye.